तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Seyaq o sabaq के हवाले से iqtabas ki tashreeh करना सीखने वाले हैं, जो कि आप लोग एग्जाम में चार नंबर का पूछा जाता है। क्या है Seyaq o sabaq, कैसे iqtabas ki tashreeh की जाती है और आखिरकार इक़्तिबास किसे कहते हैं, ये हर एक चीज़ आप लोग को आज के इस वीडियो में पता चलेगा। ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट समझ लीजिएगा ताकि एक भी पॉइंट छूटे ना, हर एक टॉपिक समझ में आ जाए और जब आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो आप लोग एकदम ज़बरदस्त अंदाज में आंसर लिख कर आए। आप लोगों का एग्ज़ाम नज़दीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है जो कि अपलोड किया गया है। और वैसे भी आप सभी लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट भी आ रहा था कि मैम iqtabas ki tashreeh करना बता दीजिए, तो कोई दिक्कत नहीं है आज के इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं और समझ लेते हैं iqtabas ki tashreeh कैसे किया जाता है। और हाँ, स्टार्टिंग में ही मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि आप लोगों के एग्ज़ाम में दो तरह से तशरीह करने के लिए आता है, एक शेर की तशरीह और एक iqtabas ki tashreeh। शेर की तशरीह आप लोग जानते हैं जो कि हिस्सा शायरी से जुड़ा हुआ होता है, यानी कि गज़ल, नज़्म, मरसिया, इसमें क्या होता है, शेर होता है। जो शेर व शायरी के अंदाज़ में सिन्फ़ लिखी जाती है उसको कह उसको हिस्सा शायरी के अंतर्गत रख देते हैं। जैसे कि गज़ल शायरी के अंदाज़ में लिखी जाती है, नज़्म यानी कि कविता जो है ये भी शायरी के अंदाज़ में लिखा जाता है, मरसिया भी शायरी के अंदाज़ में लिखा जाता है। यानी कि गज़ल, नज़्म, मरसिया में क्या होता है, शेर होता है, अशआर होते हैं, ठीक है ना। तो हिस्सा शायरी से अशआर की यानी कि शेर की तशरीह करने के लिए पूछा जाता है। मान लीजिए एक पूरी गज़ल है, उस गज़ल का शेर उठा कर दे देगा और कहेगा कि इस शेर की तशरीह कीजिए। नज़्म का भी दे दे, दे सकता है, नज़्म का भी कोई भी एक शेर उठा कर दे देगा और कहेगा कि इसकी तशरीह कीजिए। तो हिस्सा शायरी के जो जितने भी सिन्फ़ है ना, गज़ल, नज़्म या फिर मरसिया, उनसे शेर की तशरीह करने के लिए पूछता है, जो कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ शेर की तशरीह करना, ठीक इसके पहले वाले वीडियो में। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग जाकर ज़रूर देख लें। तो शेर की तशरीह करना ये हिस्सा शायरी से पूछा जाता है, यानी कि जिसमें शेर होते हैं उससे शेर की तशरीह करने के लिए आता है। लेकिन एक होता है हिस्सा नस्र, जिसमें आम बोलचाल की तरह लिखा गया सिन्फ होता है, जैसे कि अफसाना, कहानी जो है वो नॉर्मली जिस तरह हम लोग बातचीत करते हैं उसी तरह से लिखा जाता है कहानी, ठीक है, कि एक राजा था, एक रानी थी, दोनों मर गए, हो गई ख़त्म कहानी, ठीक है। तो जो भी है मतलब नॉर्मली बातचीत की तरह कहानी लिखा जाता है। उसी तरह मजमून, निबंध जो है आम बोलचाल की तरह जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं उसी तरह से मजमून यानी कि निबंध भी लिखा जाता है। शायरी के अंदाज में थोड़ा मजमून लिखा जाता है या फिर शायरी के अंदाज में थोड़ा कहानी लिखा जाता है, इसमें शेर तो होता नहीं है। हिस्सा शायरी में जैसे कि गज़ल, नज़्म, मरसिया, इसमें शेर होते हैं, अशार होते हैं, इस वजह से हिस्सा शायरी से अशार की तशरीह यानी कि शेर की तशरीह करने के लिए पूछा जाता है। लेकिन हिस्सा नस्र में जिसमें का क्या क्या आ जाता है, अफसाना, कहानी आ जाता है, उसके बाद से दास्तान आ जाएगा जो कि आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है, नॉर्मली बातचीत जिस तरह हम लोग करते हैं उसी तरीके से दास्तान लिखा जाता है। उसी तरह मजमून हो गया, ठीक है ना, खाका हो गया। तो जो हिस्से नस्र के सिन्फ है जो कि आम बोलचाल की तरह लिखे जाते हैं, उससे जब कोई इक़्तिबास उठा कर देता है, अब यहाँ पर आप लोग इक़्तिबास समझिए कि इक़्तिबास किसे कहते हैं। इक़्तिबास का मतलब होता है अंश, छोटा सा टुकड़ा। जैसे कि मान लीजिए एक पूरी कहानी लिखी हुई है और उस पूरी कहानी में से मैं कुछ ही लाइन उठाकर अलग लिख दूं तो उसी को कहा जाता है इक़्तिबास, यानी कि टुकड़ा। उस कहानी का एक छोटा सा इक़्तिबास हो गया, यानी कि छोटा सा टुकड़ा। पूरी कहानी में से दो चार लाइन उठाकर, कुछ लाइन उठाकर मैं लिख दी तो उसको क्या कहा जाता है, इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा। तो उसी तरह से जिस तरह हिस्सा शायरी से शेर की तशरीह करने के लिए आता है, बिल्कुल उसी तरीके से हिस्सा नस्र में iqtabas ki tashreeh karne के लिए आता है। यानी कि कोई भी कहानी या फिर कोई भी मजमून या फिर कोई भी दास्तान से दो चार लाइन उठाकर, यानी कि छोटा सा इक़्तिबास, छोटा सा टुकड़ा उठाकर दे देगा और कहेगा कि इस iqtabas ki tashreeh Seyaq o sabaq के हवाले से कीजिए। Seyaq o sabaq का मतलब होता है के बाद और के पहले, यानी कि उस इक़्तिबास जो आप लोगों को इक़्तिबास दिया रहता है, जो जो छोटा सा टुकड़ा दिया रहता है, उस इक़्तिबास का मानी आप लोगों को उस इक़्तिबास के आगे और उस इक़्तिबास के पीछे की बातों को ध्यान में रखते हुए लिख देना ही क्या कहलाता है, iqtabas ki tashreeh करना कहलाता है। फिर से एक बार ध्यान से सुनिए। हिस्सा शायरी में क्योंकि गज़ल, नज़्म, मरसिया आते हैं, क्योंकि इनमें अशआर होते हैं, तो इस वजह से शेर की तशरीह करने के लिए पूछा जाता है। कोई भी गज़ल का एक शेर उठा कर दे देगा और शेर की तशरीह करने के लिए पूछा जाता है हिस्सा शायरी से। और हिस्सा नस्र में अफसाना आ जाएगा, दास्तान आ जाएगा, मजमून आ जाएगा, खाका आ जाएगा। तो हिस्सा नस्र से iqtabas ki tashreeh करने के लिए पूछता है, यानी कि कोई भी अफसाना, कोई भी मजमून या फिर कोई भी दास्तान का इक़्तिबास, यानी कि एक छोटा सा टुकड़ा, दो चार लाइन उठा कर दे देगा और कहेगा कि इस iqtabas ki tashreeh Seyaq o sabaq के हवाले से कीजिए। एक बार फिर से बता दे रही हूँ, Seyaq o sabaq का मतलब होता है के पहले और के बाद, यानी कि उस इक़्तिबास की तशरीह करना है उसके आगे और उसके पीछे की हुई बातों को ध्यान में रखते हुए। मतलब कि वो जो इक़्तिबास है उस इक़्तिबास के आगे पीछे क्या क्या बात हुआ है। मान लीजिए वो इक़्तिबास एक कहानी से उठाया गया है, ठीक है ना, एक कहानी से वो छोटा सा टुकड़ा उठा लिया गया है और कहा गया है कि इस इक़्तिबास की तशरीह कीजिए। तो वो जो इक़्तिबास है वो जहाँ से उठाया गया है उससे उसके आगे और उसके पीछे कौन कौन सी बातें हुई हैं उसको ध्यान में रखकर उस इक़्तिबास का मानी यानी कि अर्थ लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, iqtabas ki tashreeh करना कहलाता है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। जैसे कि आप लोगों को स्क्रीन पर मैं दिखा दे रही हूँ, स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, एक क्वेश्चन है, देखिए पढ़िए। क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल iqtabas ki tashreeh Seyaq o sabaq के साथ कीजिए, यानी कि नीचे आप लोग देख सकते हैं इक़्तिबास दिया गया है, पढ़िए इस इक़्तिबास को। इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा, ये किसी, ये टुकड़ा जो है ना, ये इक़्तिबास, ये किसी मजमून का हो सकता है, किसी अफसाना यानी कि कहानी का हो सकता है, किसी दास्तान का हो सकता है या किसी खाका का हो सकता है। मतलब ये इक़्तिबास है। तो इस, इस इक़्तिबास को पढ़िए। मेरी दुकान सुखन में एक ही तरह के जिन्स नहीं रहती, लेकिन आपके लिए कुछ निकालता हूँ तो एहतियात की छलनी में अच्छी तरह छान लिया करता हूँ कि किसी तरह की सियासी मिलावट बाकी ना रहे। ये एक इक़्तिबास हो गया। अब ये कहाँ से लिया गया है, क्या ये टुकड़ा जो है अफसाना का है, कहानी का है, या फिर मजमून यानी कि निबंध से लिया गया है, या फिर दास्तान से लिया गया है, ये आप लोगों को पहचानना रहता है। और फिर इस टुकड़े के आगे और पीछे क्या-क्या बात कही गई है उसको ध्यान में रखते हुए इस इक़्तिबास का मानी यानी कि अर्थ लिखकर बयान कर देना है। उसी को क्या कहते हैं, Seyaq o sabaq के हवाले से iqtabas ki tashreeh करना। ठीक है ना। I hope आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा। तो ये आप लोगों का इक़्तिबास दिख रहा होगा और इस iqtabas ki tashreeh Seyaq o sabaq के हवाले से यानी कि इस इक़्तिबास के आगे और पीछे के बात को ध्यान में रखते हुए मैं यहाँ पर कर दी हूँ बोर्ड पर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का यहाँ पर मैं आंसर लिख दी हूँ और इसी को एग्जाम्पल लेकर चलिए हम लोग समझते हैं कि आप लोगों को किस तरह से iqtabas ki tashreeh करना है। अब ज़रूरी नहीं है कि जो अभी इक़्तिबास में पढ़कर बताई यही इक़्तिबास आप लोगों के एग्जाम में दे और तशरीह करने के लिए पूछे, नहीं, कोई भी इक़्तिबास वो उठा सकता है, चाहे वो इक़्तिबास किसी अफसाना का हो, मजमून का हो, या फिर ख़त का हो, या फिर मज या फिर दास्तान का हो, किसी भी सिन्फ का वो इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा उठा कर दे देगा और कहेगा तशरीह करने के लिए। तो आप लोग कैसे तशरीह करेंगे, लिखना कैसे स्टार्ट करेंगे, समझते हैं। सबसे पहले तो लिखने से पहले आप लोगों को ये जानना होगा कि वो इक़्तिबास किस चैप्टर से उठाया गया है। क्या वो इक़्तिबास किसी मजमून का है, कि अफसाना का है, कि दास्तान का है, कि ख़त का है, आप लोग को पता करना पड़ेगा। तो आप लोग सबसे पहले उस इक़्तिबास को पढ़िए। सबसे पहला काम आप लोग को क्या करना है कि उस इक़्तिबास को, जो कि आप लोग के क्वेश्चन पेपर में इक़्तिबास दिया रहेगा, उसको पढ़िए। कितना बार पढ़ना है, तो कम से कम चार पाँच बार पढ़िए और ये पता लगाइए कि आखिर वो इक़्तिबास किस चैप्टर से उठाया गया है और उस इक़्तिबास का मतलब, मानी, अर्थ क्या है, ये आप लोगों को पता लगाना है। तो पढ़िए इस इक़्तिबास को जो आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा है। मेरी दुकान सुखन में एक ही तरह की जिन्स नहीं रहती, लेकिन आपके लिए कुछ निकालता हूँ तो एहतियात की छलनी में अच्छी तरह छान लिया करता हूँ कि किसी तरह की सियासी मिलावट बाकी न रहे। एक बार फिर से पढ़िए, मेरी दुकान सुखन में एक ही तरह की जिन्स नहीं रहती, लेकिन आपके लिए कुछ निकालता हूँ तो एहतियात की छलनी में अच्छी तरह छान लिया करता हूँ कि किसी तरह की सियासी मिलावट बाकी न रहे। पता क्या चल रहा है? पता ये चल रहा है कि ये जो इक़्तिबास है, ये जो टुकड़ा है, ये एक ख़त से लिया गया है जो कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद द्वारा लिखा गया ख़त था। ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के बुक में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की तीन खुतूत पढ़नी है, गुबार खातिर से तीन खुतूत। तो उसी ख़त से ये इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा उठाया गया है, उसी ख़त से लिया गया है। तो आप लोगों को ये खुद याद आएगा, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा, याद आ जाएगा कि हाँ ये जो लाइन है ना ये इस चैप्टर से उठाया गया है, खुद याद आ जाएगा अगर चार पांच बार पढ़ेंगे तो। और अर्थ भी समझ में आ जाएगा। इसका अर्थ क्या पता चल रहा है कि मेरी दुकान सुखन में एक ही तरह की जिन्स नहीं रहती, लेकिन आपके लिए कुछ निकालता हूँ तो एहतियात की छलनी में अच्छी तरह छान कर छान लिया करता हूँ कि किसी तरह की सियासी मिलावट बाकी ना रहे। इससे पता ये चल रहा है कि इसके ज़रिए बताने की कोशिश की गई है कि मेरे ज़िंदगी में एक ही तरह के लोग नहीं रहते हैं, लेकिन मैं आपके लिए अगर कुछ लिखता हूँ तो अच्छी तरीके से एहतियात की छलनी में छान लिया करता हूँ ताकि किसी तरह की सियासी मिलावट बाकी ना रहे। कुछ इसी तरीका है। अर्थ समझ में आ रहा है ना, थोड़ा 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 बहुत भी तो समझ में आएगा। तो उसी जो भी आप लोगों को मीनिंग माने समझ में आए, बस लफ्ज़ों को सजा कर लिखना रहता है, बस मानी आप लोगों को बता देना है और इसके आगे और पीछे क्या बात की गई है उस ख़त में ये भी आप लोगों को बताना है। इसी को तो कहते हैं Seyaq o sabaq के हवाले से तशरीह करना। तो देखिए मैं लिख दी हूँ उसी का आंसर यहाँ पर। स्टार्टिंग में सबसे पहले चाहे आप किसी भी iqtabas का तशरीह क्यों ना कर रहे हो, स्टार्टिंग में ये ज़रूर लिखिएगा पेश नज़र इक़्तिबास, ये स्टार्टिंग में रहेगा। देखिए ब्लैक कलर के मार्कर से मैं लिखी हूँ ना, यानी कि ये हर चाहे आप किसी भी iqtabas ki tashreeh क्यों ना कर रहे हो, सब के स्टार्टिंग में आप लोग ये लिखेंगे पेश नज़र इक़्तिबास, ठीक है ना। और उसके बाद से ये जो भी ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ, ये आप लोगों का इक़्तिबास चेंज होने पर चेंज होता रहेगा, क्योंकि हर इक़्तिबास का मानी अलग अलग होगा, ठीक है। तो अभी ये जो इक़्तिबास मैं आप लोगों को पढ़कर बताई, इसका मानी देखिए यहाँ पर लिख दी हूँ, मतलब अर्थ Seyaq o sabaq के हवाले से तशरीह कर दी हूँ कितने अच्छे तरीके से, ज़रा पढ़िए। मौलाना आज़ाद के पहले ख़त से माखूज़ है, यानी कि पेश नज़र इक़्तिबास मौलाना आज़ाद के पहले ख़त से माखूज़ है, यानी कि पता तो आप लोगों को चल गया है कि ये जो इक़्तिबास है ये कहाँ से लिया गया है, तो ख़त से लिया गया है, और किसका ख़त है, तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का ख़त है। तो वही यहाँ पर लिख दिया गया है कि पेश नज़र इक़्तिबास मौलाना आज़ाद के पहले ख़त से माखूज़ है, ठीक है, यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के पहले ख़त से लिया गया है, ठीक है। उसके बाद से इक़्तिबास के इस हिस्से में मौलाना आज़ाद ने अपने मकतूब अलैह सदीक मुकर्रम को मुखातिब करके कहना चाहते हैं कि मैं आपको जो ख़ुतूत लिखता हूँ वह एक सियासी लीडर की हैसियत से नहीं बल्कि एक मुखलिस दोस्त की हैसियत से लिखता हूँ। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है और तशरीह किया गया है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अपने मकतूब अलैह यानी कि जिनको ये ख़त लिखे हैं, सदीक मुकर्रम को ये ख़त लिखे रहते हैं, तो अपने मकतूब अलैह यानी कि सदीक मुकर्रम को कहना चाहते हैं कि मैं आपको जो ख़ुतूत लिखता हूँ ना, जो भी ख़त लिखता हूँ वह एक सियासी लीडर की हैसियत से नहीं बल्कि एक मुखलिस दोस्त की हैसियत से लिखता हूँ। चुनांचे मौलाना आज़ाद फरमाते हैं कि मेरे दिल की दुनिया में हर किस्म के ज़ौक़ के लोग मौजूद हैं, लेकिन जब मैं आपको एक मुखलिस दोस्त की हैसियत में ख़त लिखता हूँ तो बहुत सोच समझ कर लिखता हूँ कि आपके ज़ौक़ के मुताबिक हो। तमाम जुमलों और ख़यालात को एहतियात की छलनी में छान कर वही अल्फाज और वही जुमले का इस्तेमाल करता हूँ जो आपके हस्ब हाल हो, और यह भी ख़याल और एहतियात रखता हूँ कि उन जुमलों में सियासी ख़यालात की कोई आमेजिश ना हो, यानी कि सियासी मिलावट ना रहे, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से खूबसूरत अंदाज में तशरीह किया गया है। इसी तरीके से स्टार्टिंग आप लोग का यही रहेगा। ये नहीं कि ये जो मैं ऊपर लिखी हूँ ये टाइटल ये भी लिख दे, नहीं नहीं, ये तो टाइटल में दे दी हूँ ना Seyaq o sabaq के हवाले से iqtabas ki tashreeh, ये आप लोगों को नहीं लिखना है। ये ऊपर टाइटल आप लोग भी मत दे दीजिएगा, ये नहीं, आप लोगों को डायरेक्ट तशरीह करना है और स्टार्टिंग में ये लिखना है पेश नज़र इक़्तिबास। ये चाहे आप किसी भी iqtabas ki tashreeh क्यों ना कर रहे हो, ये स्टार्टिंग में रहेगा। और उसके बाद से ये जो ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, यहाँ पर कैसे लिखना है, क्या लिखना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। कितनी खूबसूरती से आप लोग लफ्ज़ों को सजाकर तशरीह कर पा रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है यहाँ पर। तो मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि यहाँ पर आप लोग जो कुछ भी लिखें बहुत ही खूबसूरत अंदाज में लिखिएगा, ताकि एग्जामिनर आप लोगों के आंसर को पढ़कर एकदम खुश हो जाए और फुल मार्क्स दे, एक नंबर भी ना काटे, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। जितना आसान हो सकता था उतना आसान बनाकर आप लोगों को समझा दी। स्टार्टिंग में बस ये रखिएगा, उसके बाद से यहाँ पर आप ही लोगों को लिखना है, आप लोगों को अपने हिसाब से ही लिखना पड़ेगा। अब इससे आगे मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि इससे भी आसान बनाकर बता दीजिए, अब इससे आसान कुछ नहीं होता है, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोगों को अपने हिसाब से ही लिखना पड़ेगा। अगर आप लोग सोचेंगे कि कोई एक ऐसा लंबा चौड़ा सेंटेंस मैं आप लोगों को बता दूँ जो कि कोई भी iqtabas ki tashreeh करने के लिए पूछे हम लोग वही लिख दें, तो ऐसा देखिए हर चीज़ का शॉर्टकट नहीं होता, हर टॉपिक का ट्रिक नहीं होता। तो उसी तरह का ये भी एक टॉपिक है जिसका कोई ट्रिक नहीं है। यहाँ पर आप लोगों को अपने हिसाब से ही लफ्ज़ों को सजा कर लिखना होगा, बस बात ख़त्म। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा और मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिख पाएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट का मतलब सवाल ये होता है कि हमको तो उर्दू लिखना ही नहीं आता है तो हम लोग क्या करें। तो आप लोग सीख सकते हैं ना उर्दू लिखना। जिस तरह बोलना बोलने से आती है उसी तरह लिखना लिखने से आती है। लिखेंगे तभी तो लिखना आएगा ना। और वैसे भी मैं आप लोगों को उर्दू पढ़ना लिखना एकदम बेसिक से स्टार्टिंग से सिखा चुकी हूँ। आप लोग नॉर्मली यूट्यूब पर सर्च करेंगे ना उर्दू फॉर बिगनर्स तो आप लोगों को हमारा वीडियो मिल जाएगा। पार्ट वन से देखिएगा, टोटल चालीस वीडियो है, यानी कि चालीस पार्ट में मैं आप लोग को टोटल उर्दू कंप्लीट करा चुकी हूँ। यानी कि जो उर्दू में बिगनर्स है, कुछ भी नहीं जानते हैं, स्टार्टिंग से मैं अलिफ बे पे करके लिखना और पढ़ना बताई हूँ। तो अगर उर्दू फॉर बिगनर्स का वो जो प्लेलिस्ट है उसमें चालीस वीडियो है, चालीस वीडियो को आप लोग देख लेते हैं तो आप लोग उर्दू पढ़ना लिखना क्या बल्कि दूसरों को पढ़ाना लिखाना भी सीख जाएंगे। तो अगर आप लोग को उर्दू लिखने नहीं आता है तो आप लोग उस वीडियो को देखिए ज़रूर, आप लोगों को प्लेलिस्ट मिल जाएगा। अगर आप लोग सर्च भी करते हैं ना यूट्यूब पर Urdu for beginners by muskaan mam, आप लोग हमारा नाम लिख दीजिएगा, M U S K double A N दीजिएगा muskaan mam, या फिर आप लोग इसी चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाइएगा, स्क्रॉल करते हुए नीचे जाएंगे तो उर्दू फॉर बिगनर्स का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें चालीस वीडियो होगा, चालीस का चालीस वीडियो आप लोग देख लीजिए, आराम से आसानी से सीख सकते हैं उर्दू। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करके जाहिर कर दें, मुझे पता चल जाएगा कि हाँ आप लोगों को समझ में आ गया है। ठीक है, तो समझ में आया है तो लाइक बनता है, फटाफट लाइक कर दें। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, जो भी मतलब टॉपिक हो जो कि आप लोगों के लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोग को कंप्लीट करा ही रही हूँ। तो देखिए अब नेक्स्ट टॉपिक हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।